नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही YouTube channel the learner point में। दोस्तों, हम कर रहे थे एनसीईआरटी कक्षा छः हमारा राजस्थान के मॉडल पेपर, जिसमें हमने अब तक टोटल पाँच मॉडल पेपर कर लिए हैं और आज हम करेंगे मॉडल पेपर नंबर छः, जिसमें टोटल तीस प्रश्न रहेंगे। तो चलो दोस्तों, करते हैं शुरुआत। आज का पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है कि पश्चिमी राजस्थान में जल संरक्षण हेतु घर में बनाई गई कुएंनुमा संरचना को क्या कहा जाता है? टांका, खड़ीन, जोहड़ या फिर बांध। तो इसे कहते हैं हम टांका। तो जो पश्चिमी राजस्थान है वहाँ पे जल संरक्षण हेतु घर में बनाई जाती है कुएंनुमा संरचना, उसे हम कहते हैं टांका। Option A is right answer. अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर एक सौ बावन, पश्चिमी राजस्थान में कृषि के लिए जल संरक्षण हेतु बनाई गई संरचना क्या कहलाती है? टांका, खड़ीन, जोहड़ या फिर बांध। तो इसे हम कहते हैं खड़ीन। Option B is right answer. अगला प्रश्न, वर्षा जल रोककर भूमिगत जल स्तर को बढ़ाने हेतु बनाई गई संरचना क्या कहलाती है? टांका, खड़ीन, जोहड़ या फिर बांध। तो ये कहलाती है जोहड़। Option C is right answer, जोहड़। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी झील उदयपुर में स्थित नहीं है? स्वरूप सागर झील, कायलाना झील, फतेह सागर झील या फिर पिछोला झील। तो इन सब में ऐसी झील देखनी है जो कि उदयपुर में स्थित नहीं है, तो वो हो जाएगी कायलाना झील। Option B is right answer. दोस्तों, ये जो कायलाना झील है ये है जोधपुर में। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर एक सौ पचपन, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? केप सागर डूंगरपुर, राजसमंद राजसमंद में, सिलीसेढ़ अलवर में और कोलायत बीकानेर में। तो जो सुमेलित नहीं है वो हो जाएगा ऑप्शन सी सिलीसेढ़ अजमेर, जो कि सुमेलित नहीं है। और ये देख दोस्तों, सिलीसेढ़ जो झील है वो है अलवर में। अगला प्रश्न, निम्न में से भिन्न वर्ग की झील का चयन कीजिए। सांबर झील, पचपदरा झील, डीडवाना झील और पिछोला झील। तो इनमें जो भिन्न हो जाएगी वो हो जाएगा पिछोला झील। Option D is right answer, क्योंकि भिन्न तो ऐसे है दोस्तों कि सांबर झील है वो खारे पानी की है, पचपदरा भी खारे पानी की है और डीडवाना झील है वो भी खारे पानी की है। तो इन सबसे अलग है पिछोला झील जो कि मीठे पानी की झील है।
आज का अगला प्रश्न, राजस्थान में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक झील कौन सी है? जयसमंद झील, नक्की झील, पुष्कर झील, राजसमंद झील। तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन बी, नक्की झील, जो कि राजस्थान में सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर है और प्राकृतिक झील है। अगला प्रश्न, निम्न में से किस शहर को झीलों का नगर कहा जाता है? झालावाड़, बांसवाड़ा, उदयपुर या फिर राजसमंद। तो ऑप्शन सी is right answer, Udaipur. Udaipur को हम झीलों का नगर या झीलों की नगरी भी कहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर एक सौ उनसठ, राजसमंद झील के किस भाग को नौ चौकी भी कहा जाता है? उत्तरी भाग, दक्षिणी भाग, पूर्वी भाग या फिर पश्चिमी भाग। तो ये हो जाएगा option A is right answer, उत्तरी भाग। जो राजसमंद झील है उसके उत्तरी भाग को हम नौ चौकी की पाल भी कहते हैं। अगला प्रश्न, नदी घाटी परियोजनाओं के महत्व को देखते हुए इनको किसने आधुनिक मंदिरों की संज्ञा दी थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी या फिर जवाहरलाल नेहरू या फिर हीरालाल शास्त्री। तो ये कहा था option C is right answer, Jawaharlal Nehru ने। अगला प्रश्न, सरदार सरोवर परियोजना निम्न में से किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ऑप्शन ए में है गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। ऑप्शन बी में है गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। ऑप्शन सी में है गुजरात, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और ऑप्शन डी में है गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान। तो जो सरदार सरोवर परियोजना जो है वो संयुक्त परियोजना है गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान की। तो option B is right answer, Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra और राजस्थान। अगला प्रश्न, सरदार सरोवर परियोजना से राजस्थान के कौन से जिलों को सिंचाई व पेयजल की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है? बीकानेर बाड़मेर या फिर गंगानगर बाड़मेर या फिर बीकानेर जालोर या फिर बाड़मेर और जालोर। तो जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बाड़मेर और जालोर। अगला प्रश्न, बीसलपुर परियोजना का निर्माण बनास नदी पर कहाँ किया गया है? अजमेर, टोंक, जयपुर या फिर पाली। तो जो बीसलपुर परियोजना है उसका निर्माण बनास नदी पर किया गया है और वो किया गया है टोंक में। Option B is right answer.
अगला प्रश्न, माही बजाज सागर परियोजना से राजस्थान के अलावा किस राज्य को सिंचाई, जल विद्युत और पेयजल की सुविधाएँ उपलब्ध हो रही है? गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर महाराष्ट्र को? तो ये हो जाएगा option A is right answer, Gujarat. अगला प्रश्न, चंबल परियोजना के अंतर्गत कुल चार बाँध बनाए गए हैं, जिनमें निम्न में से कौन सा बाँध राजस्थान में स्थित नहीं है? तो गांधी सागर बाँध, राणा प्रताप सागर बाँध, जवाहर सागर बाँध या फिर कोटा बैराज बाँध। तो चंबल परियोजना के ऊपर चार बाँध बनाए गए हैं टोटल, और जिसमें से तीन तो है राजस्थान में और एक है राजस्थान से बाहर। तो जो राजस्थान से बाहर है वो हो जाएगा गांधी सागर बाँध। Option A is right answer. ये गांधी सागर बाँध मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न, निम्न में से रबी की फसल की प्रमुख फसल कौन सी है? मक्का, बाजरा, कपास, गेहूँ। तो रबी की फसल में प्रमुख फसल जो है वो हो जाएगी गेहूँ। Option D is right answer. अगला प्रश्न, राजस्थान में किसको मानसून का जुआ कहा जाता है? मृदा, जलवायु, वनस्पति या फिर कृषि। तो जो मानसून का जुआ जिसे हम कहते हैं वो कहते हैं कृषि को। Option D is right answer. अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? गेहूँ, चावल, कपास और गन्ना। तो इन चारों में जो रबी की फसल नहीं है वो हो जाएगी गन्ना। Option D is right answer. अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? सरसों, कपास, मूंगफली या फिर तिल। तो जो खरीफ की फसल नहीं है वो हो जाएगी सरसों। Option A is right answer. अगला प्रश्न, राजस्थान में वर्ष भर में कितने प्रकार की फसल होती है? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की या फिर पाँच प्रकार की। तो राजस्थान में वर्ष भर टोटल तीन प्रकार की फसलें होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल और जायद की फसल। Option B is right answer. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर एक सौ इकहत्तर, मरुस्थलीय राजस्थान में सर्वाधिक बोए जाने वाले खाद्यान्न कौन सा है? गेहूँ, बाजरा, मक्का या फिर चावल। तो जो मरुस्थल राजस्थान है वहाँ पे सबसे ज़्यादा बोए जाने वाला खाद्यान्न जो है वो हो जाएगा बाजरा। Option B is right answer.
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर एक सौ बहत्तर, खरीफ की फसल किस ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती है? ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शीत ऋतु या फिर शुष्क ऋतु? तो जो खरीफ की फसल जो है वो बोई जाती है वर्षा ऋतु के प्रारंभ में। Option B is right answer. अगला प्रश्न, पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? तो पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान का देश में स्थान है दूसरा। Option B is right answer. तो पहला स्थान हो जाएगा यूपी मतलब उत्तर प्रदेश का। अगला प्रश्न, राजस्थान में 2019 की पशु गणना कौन सी पशु गणना थी? अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं या फिर इक्कीसवीं? तो ये फस ये जनगणना थी बीसवीं। ऑप्शन सी इज राइट आंसर. अगला प्रश्न, बीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में किन पशुओं की संख्या में चिंताजनक गिरावट आई है? ऑप्शन ए में है ऊंट व बकरी, ऑप्शन बी में है ऊंट व भेड़, ऑप्शन सी में है ऊंट व गधे और ऑप्शन ड में है गाय और भैंस। तो जो सबसे ज़्यादा चिंताजनक गिरावट आई है वो है ऊंट व गधे में। ऑप्शन सी इज राइट आंसर, ऊंट व गधे। अगला प्रश्न, राजस्थान में लगभग कितने प्रकार के खनिजों का खनन होता है? ऑप्शन ए में है साठ, ऑप्शन बी में है बासठ, ऑप्शन सी में है पैंसठ और ऑप्शन ड में है सड़सठ। तो राजस्थान में लगभग सड़सठ प्रकार के खनिजों का खनन होता है। तो option D is right answer. अगला प्रश्न, राजस्थान में कौन सा खनिज सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध होता है? रॉक फास्फेट, सीसा या जस्ता, जिप्सम और संगमरमर। तो जो सर्वाधिक मात्रा में खनिज उपलब्ध होता है वो हो जाएगा rock phosphate. Option A is right answer. अगला प्रश्न, राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है? कुएं व ट्यूबवेल द्वारा, नहरों द्वारा, तालाबों द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो जो राजस्थान में सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है वो होती है कुएं व ट्यूबवेल द्वारा। Option A is right answer. आज का अगला प्रश्न, ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। नहरों द्वारा राजस्थान के कितने प्रतिशत भाग पर सिंचाई की जाती है? तो तीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत या फिर पचपन प्रतिशत। तो राजस्थान में नहरों के द्वारा जो सिंचाई की जाती है वो की जाती है तैंतीस प्रतिशत। Option B is right answer, तैंतीस प्रतिशत।
आज का अंतिम प्रश्न, राजस्थान में पशुपालन के संबंध में प्रमुख समस्या नहीं है। ऑप्शन ए में है पशुपालकों के पास कमजोर व घटिया नस्ल के पशु है। ऑप्शन बी में है चारागाहों के लिए पर्याप्त भूमि की कमी है। ऑप्शन सी में है बार बार सूखे और अकाल से पशुपालन कम होता जा रहा है। और ऑप्शन डी में है व्यवसायिक दृष्टिकोण से पशुपालन करते हैं। तो हमें ये देखना है कि इनमें कौन सी समस्या नहीं है, तो ये हो जाएगा option D is right answer, व्यवसायिक दृष्टिकोण से पशुपालन करते हैं। ये तो चीज़ होगी इसकी पॉजिटिव, जो कि समस्या नहीं है। तो दोस्तों ये थे आज के टोटल तीस प्रश्न। आपको कैसे लगे और आपके कितने प्रश्न सही हुए कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ। धन्यवाद।